अक्सर देखने में आता है कि पार्किंग की व्यवस्था ना होने पर लोग अपनी बाहनों को कहीं न कहीं पार्क करने की जगा ढूंडते हैं ऐसा ही एक मामला मानसरोबर कॉलोनी निवासी संजे का सामने आया है जिनकी गाड़ी पार्किंग में खड़ी हुआ करती थी लेकिन गाड़ी खड़ी करने के बाद जब आज वो अपनी गाड़ी दुबारा से लेने पहुँचे तो पूरी गाड़ी को किसी ने डैमेज कर रखा था बताया जा रहा है कि पार्किंग के स्वामी ने साफ साफ कह दिया कि इसके लिए उनकी कोई जिम्मेधारी नहीं है जब कि सीधे तोर पर अगर देखा जा है तो कहींड़ी की जिम्मेधारी होती है तो कहीं न कहीं पार्किंग के मालिक की ही लापरवाही सामने आती है या फिर सुरक्षा गार्डों से कोई चूप होती है तो कि लाखो रुपय का सामान पार्किंग के बहाने ही लोग खड़े करके चले जाते हैं तो वहीं बताया जा रहा है कि पार्किंग मालिक एक भारतिय जनता पार्टी के नेता का नजदी की है जो उस पर दवाव डाल रहा है जबकि बाहन स्वामी द्वारा थाने में रिपोर्ट दर्ज करने के लिए तहरीर दे दी गई है अब देखना ये है कि रिपोर्ट दर्ज ह उपाती है या नहीं या फिर भाजपा के नेतागिरी के कारण बाहन स्वामी को उल्टे पैर अपने घर बापस लोटना पड़ेगा और इनसे मैंने बिंदल वालों से बात की है तो उन्होंने अपने आपको कुछ बाश्पा के जो कारे करता हैं उनके साथ संबंद बताएं कि ठीक हमारे वहां से कुछ नहीं हुआ हम कुछ नहीं कर सकते पंदरा सो रुपए गाड़ी की पार्किंग का क्रेया ले रहे हैं दो म मेरी जैसे थी मेरी गाड़ी वैसी मुझे दे दें और इनसे मेरे को आज इसे चाहिए और कुछ चाहिए बस खाली मेरी जैसी गाड़ी थी मुझे वैसी करके दें